पोथी परमेशर का थान, साध संग गा वहगुण गोबिंद पूरन ब्रहम ग्यान जानकारी देन तो बिना इस वारी आपां स्वाल पुछांगे अपने साबनू साधावी पेशापा में पत्रकारी है, पच्छान सिख है ते हर किसे नू इस दुनिया दे उत्ते चाहे हो किसे वी कित्ते दे नाल जुड़या होए उसनू अपनी मर्जी दे नाल कोई वीतारम मनन दा हक है ए उसनी निज्जी अज़ादी है सो आज आपां सारे अपने आपने कुछ स्वाल पुछांगे ते उना स्वाल दे दा आरते शायद असी अपने आपने थोड़ा जा परक सकीए कि असी साच मुच जुगो जुग अटाल साहिब शीरी गुरु ग्रांच साहिब जीनू आपना एकको एक गुरु मान दे है कि असी सिर्फ ते सिर्फ शीरी गुरु ग्रांच साहिब जीनू आपना गुरु मान दे है कि तुसी सिर्फ एक अकाल पुरुख नू मान दे हो, कि यसी किसे देतारी गुरु नू मान दे हा, ते उसनू जुगो जुग अटाल गुरु तो भी उच्चा समझ दे हा, कि यसी शिरी गुरु ग्रांद साहिब जी तो बिना किसे होर अगे भी सीज चुकाँ दे हा, जा कि यसी अपने बच्चेयानों रुजाना पार्ट सिखाऊंदे हा, कि सानू पता है कि शिरी गुरु ग्रांद साहिब जी दे किन्ने आंगने, कि सानू पता है कि किन्ने गुरु साहिबाना दी बानी दर्ज है, कि सानू पता है कि किन्ने महापुर्शातिपकता दी बानी शि पशामा दे विछज थे कि तुसी वैमा पर्मातिक पर्मकांडारज विच विश्वास रख़दे हूँ, कि तुसी तरम्दे नाते तंदाता ना ylेकरदें कि तुसी बाणे नूपढ्र दे विचार दे ते फिर जीवन विर्चता अरण करदे। कि तुसी किसे वी पक्तों, किसे वी इंसान दा माडाता निकरदे। इस वार ए सिर्फ 16 स्वालने तेना 16 स्वालना दा सी अपने आपनू ही जवाब देना है इमान दारी दे नाल हाँ जा नाद विच उत्तर देना है ते शायद ओथों सी अपने आपनू थोड़ा जा पर्क सकीए के असी श्रीगुरु ग्रांद साहिब जीनू किन्ना क मान देया मत्था तासी सारी टेक देया परसी उनना दी गल किनी को मान देया शायद ना स्वालना दे जवाब तो आपन जान सकीए नहीं तासी सचे गुरु दे पेखी सिख अखवा मांगे वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते